एक लड़की की शादी उसकी मर्जी के खिलाफ एक सीधे साधे लड़के से की जाती है जिसके घर में एक मा के अलावा और कोई नहीं है दहेज में लड़की को बहुत सारे उपहार और पैसे मिले होते हैं लड़की किसी और लड़के से बहुत प्यार करती थी और लड़का भी लड़की शादी होके आ गई अपने ससुराल शुहाग राद के वक्त लड़का दूद ले के आता है तो दुलहन सवाल पुछती है अपने पती से एक पतनी की मर्जी के बिना पती उसको हाथ लगाए तो उसे बलातकार कहते है या हक पती ने कहा आपको इतनी लंबी और गहरी जाने की कोई जरूरत नहीं है बस दूद लाया हूँ पी लिजेगा हम सिर्फ आपको शुबरातरी कहने आये थे कहे के कमरे से निकल जाता है लड़की मन मार कर रह जाती है क्योंकि लड़की चाहती थी कि जगड़ा हो ताकि मैं इस दवार से पीछा चुड़ा सकूँ है तो दुलहन मगर घर का कोई भी काम नहीं करती बस दिन भर ऑनलाइन रहती और नजाने किस किस से बाते करती मगर उधर लड़की की मा बिना शिकायत के दिन भर चुला चुका से लेकर घर का सारा काम करती मगर हर पल अपने होठों पर मुझ कुराहट लेके फिरती लड़का एक कमपनी में छोटा सा मुलाजिम है और बेहदी महनती और इमानदार करीब महिने भर बीट गए मगर पती पत्नी अब तक साथ नहीं सोए वैसे लड़का बहुत शांत स्वभावाला था इसलिए वा जादा बाते नहीं करता था बस खाने के वक्त अपने पत्नी से पूछ लेता था कि कहां खाओगी अपने कमरे में या हमारे साथ और सोने से पहले डाइरी लिखने की आदत थी जो वा हर रात को लिखता था ऐसे लड़की के पास एक स्कुटी था वा रोज बाहर जाती थी पती के ऑफिस जाने के बाद और पती के वापस लोटते ही आ जाती थी चुटी का दिन था लड़का भी घर पे ही था तो लड़की ने अच्छे भले खाने को भी गंदा कहके मा को अब शब्द बोलके खाना फैक देती है मगर वा शान्त रहने वाला उसका पती अपनी पतनी पर हाथ उठा देता है मगर मा अपने बेटे को बहुत डाटती है इधर लड़की को बहाना चाहिए था जगडे का जो उसे मिल गया था वा पैर पटकती हुई स्कूटी लेके निकल पड़ती है लड़की जो रोज घर से बहार जाती थी वा अपने प्यार से मिलने जाती थी लड़की भले तूट कर चाहती थी लड़के को मगर उसे पता था कि हर लड़की की एक हद होती है जिसे इज़द कहते है वा उसको बचाए रखी थी इधर लड़की अपने प्यार के पास पहुँच कर कहती है अब तो एक पल भी उस घर में नहीं रहना है मुझे आज गवार ने मुझे पर हाथ उठा के अच्छा नहीं किया लड़की ने कहा अरे तुम से तो मैं कब से कहता हूँ कि भाग चलो मेरे साथ कहीं दूर पैसे और गहने साथ ले लो तुम तो खाली हाथ आई थी आखिर दूर एक नई जगह में जिंदगी नए सीरे से शुरू करने के लिए पैसे तो चाहिए ना लड़की ने कहा तुमारे और मेरे प्यार की बारे में जानकर मेरे घरवालों ने बैंक के पासबूक, एटियम और मेरे गहने तक रख लिये थे तो मैं क्या लाती अपने साथ हम दोनों मेहनत करके कमा भी तो सकते थे लड़के ने कहा चला कर इंसान पहले सोचता है और फिर काम करता है खाली हाद भागते तो ये इश्क का भूत दो दिन में उतर जाता समझी और जब भी तुम्हें चूना चाता हूँ बहुत नकरे है तुमारे बस कहती हो शादी के बाद लड़की ने कहा हाँ शादी के बाद ही अच्छा होता है ये सब और सब तुम्हारा तो है मैं आज भी एक कुवारी लड़की हूँ शादी करके भी आज तक उस गवार के साथ सो न सकी क्योंकि तुम्हें ही अपना पती मान चुकी हूँ बस तुम्हारे नाम की सिंदूर लगानी बाकी है बस वह लगा दो सब कुछ तुम अपनी मर्जी से करना लड़की ने कहा ठीक है मैं तयार हूँ मगर इस बार कुछ पैसे जरूर साथ लेके आना मत सोचना हम दौलत से प्यार करते हैं हम सिर्फ तुम से प्यार करते हैं बस कुछ छोटी मुटी बिजनेस के लिए पैसे चाहिए लड़की ने कहा उस गवार के पास कहा होगा पैसा मेरे बाप से तीन लाख रुपया उपर से मारूती कार ली है बस कुछ गहने है वह लेके आओगे आज लड़का लड़की को हटल का पता देकर चला जाता है लड़की घर आके फिर से लड़ाय करती है मगर अफसोस वह अकेली चिल्लाती रहती है उससे लड़ने वाला कोई नहीं था रात आट बजे लड़के का मैसेज आता है वाटसप पे कि कब आ रही हो लड़के जवाब देती है सबर करो कोई सोया नहीं है मैं बारा बजे से पहले पहुँच जाओंगी क्योंकि यहां तुम्हारे बिना मेरी सांसे घुटती है लड़के ने कहा ओके जल्दी आना मैं होटल के बाहर खड़ा रहूँगा बाई लड़की अपने पती को बोल देती है कि मुझे खाना नहीं चाहिए मैंने बाहर खा लिया है इसलिए मुझे कोई परिशान न करे इतना कहके दरवाजा बंद करके अंदर आती है कि पती बोलता है कि वह अलमारी से मेरी दायरी दे दो फिर बंद करना दरवाजा हम परिशान नहीं करेंगे लड़की दरवाजे खोले बिना कहती है कि चाबिया दो अलमारी की लड़के ने कहा पहली बार खोला था क्योंकि वह अपना सामान अलग अलमारी में रखती थी अलमारी खोलते ही हैरान रह जाती है अलमारी में उसके अपने पास्ट बुक एटीम कार्ड थे जो उसके घर और परिशान थी फिर उसके नजर डाइरी में पढ़ती है और जल्दी से वह डाइरी निकाल के पढ़ने लगती है लिखा था तुम्हारे पापा ने एक दिन मेरी मां की जान बचाई थी अपना होन दे कर मैं अपनी मां से बेहत प्यार करता हूँ इसलिए मैंने जुक कर आप का ये अनमोल एहसान कभी नहीं भूलूँगा कुछ दिन बाद आपके पापा हमारे घर आई हमारे तुम्हारे रिष्टे की बात लेकर लेकिन उन्होंने आपकी हर बात बताई हमें कि आप एक लड़के से बेहत प्यार करती हो आपके पापा आपके खुशी चाते थे इसल लड़का बहुत सी लड़की को दोखा दे चुका है और पहले शादी भी हो चुकी है पर आपको बता न सके क्योंकि उन्हें पता था कि ये जो इश्क का नशा है वह हमेशा अपनों को गैर और गैर को अपना समझता है एक बाप के मूर से एक बेटी की कहानी सुनकर मैं हमेशा पाशकता हूँ मुझे दहेज में मिले सारे पैसे मैंने तुम्हारे एकाउंट में जमा कर दिये है और तुम्हारे घर से मिली गाडी आज भी तुम्हारे घर पे है जो मैंने इसलिए भीजी ताकि जब तुम्हें मुझसे प्यार हो जाए तो साथ चलेंगे कहीं रुप्या ना लेना मर्द हो तो कमा के खिलाना तुम आजाद हो कहीं भी जा सकती हो डाइरी के बीच पन्नों पर तलाक की पेपर है जहां मैंने पहले ही साइन कर दिया है जब तुम्हें लगे कि अब इस गवार के साथ नहीं रहना है तो साइन करके कहीं भी अपनी सारी दोने दिल को छुआ था ना चाहते हुए भी गवार के अंदेखे प्यार को महसूस करके पल के नम होई थी आगे लिखा था मैंने तुम्हें इसलिए मारा क्योंकि आपने मा को गाली दी और जो बेटा खुद के आगे मा की बेईज़ती होते सहन कर पाए फिर वह बेटा कैस कल आपके भी बच्चे होंगे चाहे किसी के साथ भी हो तब मैसुस होंगी मा की महानता और प्यार आपको दुलहन बना के हम सफर बनाने लाया हूँ जबरदस्ती करने नहीं जब प्यार हो जाए तो भरपूर वसुल कर लूँगा आपसे आपके हर गुस्ताकी का बढ़ला ह हम शिद्दत से लेंगे हम आपसे गर आप मेरी हुई तो बेपना महबबत करके किसी और की हुई तो आपके हक में दुआये मांगके लड़की का फोन बज़ रहा था जो वाइब्रेशन मोर पे था लड़की अब दुलहन बन चुकी थी पलकों से आंसु गिर रहे थी सिसकत ना दोकर साड़ी पहनी लंबी सी सिंदूर डाली अपनी मांग में फिर मंगल सुत्र जबकि पहले एक टिक्की जैसी साइड पे सिंदूर लगाती थी ताकि कोई लड़का ध्यान न दे मगर आज 10 किलोमिटर से भी दिखाई दे ऐसी लंबी और गाड़ी सिंदूर लगाई जबकि कुछ पता ही नहीं है उनको कि बहू आज मुझे कहां ले जा रही है बस बैठ जाती है फिर रास्ते में साश्रुमा को पती के आफिस का पता पूछ कर आफिस पहुंच जाती है पती है पत्नी को इस हालत में देख कर पती ने कहा सब ठीक तो है न मां मगर मां बोलती इससे पहले पत्नी गले लगा कर कहती है कि अब सब ठीक है I love you forever ओफिस के लोग शब खड़े हो जाते हैं तो दुलहन कहती है कि मैं इनकी धर्म पत्नी हूँ बनवास गई थी सुबह लोटी हूँ अब एक महिने तक मेरे पतिदेव ओफिस में दिखाई नहीं देंगे ओफिस के लोगों ने कहा क्यों तब दुलहन ने कहा क्योंकि हम लंबी छुट्टी पे जा रहे हैं साथ साथ पति ने कहा पागल दुलहन ने कहा आपके सादगी और भोले पन्ने बनाया है सभी लोग तालिया बजाते है और दुलहन फिर से लिपट जाती है अपने गवार से जहां से वाद दुबारा कभी भी छूटना नहीं चाहती बड़े कड़े फैसले होते हैं कभी-कभी हमारे अपनों के मगर हम समझ नहीं पाते कि हमारे अपने हमारी फिकर खुद से जादा क्यों करते हैं माबाप के फैसलों का सम्मान करें क्योंकि ये दो ऐसे शक्स है जो आपको हमेशा दुनियादारी से जादा प्यार करते हैं दोस्तों इस वीडियो को लेकर आपकी क्या राइ है निचे कमेंट करकर जरूब बताएगा और अगर आपके वीडियो अच्छा लगा हो तो इसटो को लाइक करेगा शेर करेगा जाधा ज़ाधा लोगों तक और ऐसे यह और भी इंस्पिरेशनल वीडियोस के लिए सब्सक्र